कॉंग्रेस पार्टी अभी 5 राज्यों के करारी हार से उभरी भी नहीं है और अब पार्टी को चम्मु कश्मीर से एक बड़ा जटका लगा है यहां मुकश्मीर में पार्टी के नेता विक्रम आदित्या सिंग ने पार्टी की सिद्रसता से इस्तीफा दे दिया है साथ ही विक्रामादित्य सिंग ने आरोप लगाया है कि पार्टी जम्मु कश्मीर के जमीनी मुद्धों को समझने में विफल रही है विक्रामादित्य सिंग सीनियर कॉंग्रेस नेता कर्ण सिंग के लड़के हैं विक्राम अधित्या सिंग ने कॉंग्रेस सद्यक्ष सोनिय गान जी को अपना स्तीफा भेजा है भेजे गए स्तीफे में उन्होंने लिखा कि मेरा ये मानना है कि कॉंग्रेस जम्मु कश्मीर के लोगों की भावनाओं को और उनकी उमीदों को समझ नहीं पा रही विक्राम अधित्य ने स्तीफे को शेर करते हुई ट्वीट कर लिखा जब मु कश्मीर के महत्पूर मुद्दों पर मेरी सिती राष्टे हितों को दर्शाती है जो कॉंग्रेस की साथ मेल नहीं खा रही पार्टी जमीनी हकिकत से बहुत दूर है पांच राज्यों में करारी हार के बाद कॉंग्रेस पार्टी के नेतरित पर सवाल उठ रहे हैं हाल ही में कपिल सिब्भल ने इंडियन एक्स्प्रेस को एक इंटर्व्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि गांधी परिवार को पीछे हट जाना चाहिए सिब्भल ने राजूल गांधी के फैसलों पर सवाल उठाते हुए कहा था कि राजूल गांदी पार्टी के अध्यक्ष नहीं है फिर वीवे सारे फैसले ले रहे हैं सिब्बल ने इंटर्वीव में कहा कि पंजाब में राहूल गांदी ने चन्नी को मुख्यमंतरी का चेहरा बना दिया। उन्होंने किस हैसियत से फैसला लिया था। पंजाब विधानसमा चुनाव में कॉंग्रेस की करारी हार के बाद G23 ग्रूप भी सक्री हो गया। इस ग्र गुलाम नवी आजाद से करीब एक घंटा तक मुलाकात की। गुलाम नवी आजाद ने बैठक के बाद मीडिया से कहा कि सोन्या गांदी के नेत्रित्व से किसी को कोई आपत्ती नहीं है। उन्हें कुछ सुझाब थे जो उन्हें पार्टी अध्यक्ष को सौपे हैं। वह खबर में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब करें।